Hello guys, this is Shashank Agarwal, welcome to our channel being doctor. देखिए, अब तक आपने रसशास्त्र का पहला पार्ट देख लिया होगा, नहीं देखा तो जाकर देखिए, सारे बेसिक्स की बात करी गई है। आज हम आगे बढ़ेंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि रसशास्त्र होता क्या है, तो मैंने बताया था इसके अंदर धातु, उपधातु, इन सब का वर्णन होता है। बेसिकली रस से मतलब यहाँ पर मरकरी या पारस से होता है। देखिए, जो पारद होता है बहुत इंपॉर्टेंट बताया गया है, क्योंकि आगे जाके मैं बताऊंगा कि जो शिवजी का वीर है वही पारद है। शिवजी ने कहा गया है मम देहो रसा, यानी जो मेरे देह का रस है, मेरे दे, देह का उच्चतर धातु है वीर, वो ही पारद है। ठीक, तो ये सब बातें हमारी थोड़ी सी हुई थी, मैंने आपको बताया था कि जो रस होता है इसके पर्याय क्या बताए थे, और मैंने आपको बताया था कि पारद का नाम रस क्यों पड़ा, तो लिख भी रहा था कि क्या कहते हैं, रसति भक्ष्यति सर्वान लोहानिति रसा, यानी जो सभी धातुओं को, सभी लोह आदि धातु को अपने अंदर आत्मसात कर लेता है, विलीन कर लेता है, वो पारद होता है, वो रस होता है। ठीक, ये सब बातें हमारी हो गई थी। फिर मैंने बताया था रस औषधि, औषधियों की क्या खासियत है। मैंने बताया था कम मात्रा में लाभदायक होती हैं, अरुचि नहीं करती हैं और काफ़ी सारे गुणों को अपने अंदर रखती हैं और तुरंत काम करती हैं, शीघ्र आरोग्य प्रदान करती हैं। इसके बाद दो बातें और बताई थी कि साध्य रोगों की चिकित्सा के साथ साथ यहाँ पर असाध्य रोगों की भी चिकित्सा का वर्णन किया गया है। उसके अलावा ये भी कहा गया है कि जो जैसे पंडित का मजाक बनता है अगर उसके अंदर ज्ञान ना हो, उसी तरीके से उस वैद्य का ज्ञान बन, मजाक बनता है जिसके अंदर रसशास्त्र का ज्ञान ना हो। अब आगे बढ़ेंगे रसायन। देखिए, हम फर्स्ट ईयर से कर रहे हैं रसायन रसायन रसायन, ये रसायन क्या देख लेते हैं। तो लिख रहा है यज्र व्याधि विध्वंसी भैषज तद रसायनम, यानी जो व्याधि को, कोई व्याधि मतलब कोई डिसीज है, जरा यानी बुढ़ापा, जो जरा और व्याधि को नष्ट करे डेट is रसायन। जो जरा और व्याधि को नष्ट करे डेट is रसायन, यानी जो बुढ़ापे को खत्म करे डेट is रसायन। देखिए, इसका मतलब ये नहीं हुआ कोई 80 साल का है तो 10 साल का हो जाएगा। इसका मतलब ये होता है जो रसायन का नित्य प्रति सेवन करते हैं उनकी जरा या उनका बुढ़ापा काफी देर से आता है या एक जगह स्थिर हो जाता है। जैसे जो, जो लोग डेली वर्कआउट करते हैं, डेली अच्छा आहार विहार, डेली अमल की, डेली क्षीर, दूध दही का, घृत का सेवन करते हैं, उनकी एज कम मालूम पड़ती है। क्यों? क्योंकि ये सब रसायन है। रसायन मतलब मैंने आपको बताया जो जरा को नष्ट कर रहा है। जरा को नष्ट मतलब कैसे कर रहा है, उसको रोक रहा है, यानी रिजुविनाइलिंग थेरेपी दे रहा है, डेट is रसायन। ठीक है, और रसायन और क्या करता है, शरीर में जितनी भी धातु है, अब देखिए वो जरा को नष्ट कर रहा है, यानी आप बूढ़े लेट होंगे। बूढ़े लेट कब होंगे? जब आपके शरीर की जितनी भी धातु है वो नई बनी रहे। देखिए, एक कार है या कोई भी एक मशीन है, वो कब तक अच्छा काम करती है, कब तक नहीं बनी रहती, जब तक उसके पार्ट्स अच्छे हों। जैसे कोई भी एक कार है, उसका स्टीयरिंग, उसका गियर बॉक्स, उसका क्या कहते हैं जितना भी साइलेंसर वगैरह, जब तक ये प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं तब तक ही वो चीज़ नई है। जब वो इंटरनल सिस्टम खराब हो गया तभी मशीन खराब हो गई। तो जरूरी है अगर हमको जवान दिखना है तो हमारे अंदर की जितनी भी धातु है, रस रक्त रस रक्त मांस मेद अस्थि मज्जा शुक्र, सातों की सात धातु आपकी नई रहे, स्वस्थ अवस्था में रहे, डेट इज द कंपल्सेशन. तो आपको ध्यान रखना है, रसायन क्या करता है, जितनी भी आपकी धातु हैं उनको नव, उनको नया बना के रखता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, मैंने आपको बता दिया रस क्या है, पारद को बोलते हैं। रसायन क्या है, जो पारद के गुण लिए हो, ठीक है। चलिए आगे है रसेश्वर दर्शन के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे। देखिए अब देखिए रसेश्वर दर्शन में क्या क्या कहा गया है, तो देखिए जो रसेश्वर दर्शन है, रस ईश्वर, तो रस के ईश्वर बेसिकली भोलेनाथ को बोला गया है। किसको? हमारे शिव भगवान को बोला गया है रसेश्वर दर्शन। यानी रसेश्वर मतलब रस ईश्वर। किसके लिए टर्म यूज हुआ है रसेश्वर, कोई आपसे पूछ ले तो आपको ध्यान रखना है कि भगवान शिव के लिए रसेश्वर यूज हुआ है। तो इस दर्शन में ये बताया गया है, <clears throat> देखिए यानी यहाँ पर भगवान शिव की बात आएगी तो को ध्यान रखना, यहाँ पर ये बताया गया कि पारद के द्वारा ही मोक्ष होता है। देखिए मोक्ष मतलब साल्वेशन, यानी जो जीवन और मरण का जो बॉन्ड है या कह सकते हैं जो बंधन है, इससे मुक्त हो जाना ही मोक्ष कहलाता है। और यही हर प्राणी मात्र का उद्देश्य है कि मुझे इस धरती पर या इस धरा पर दोबारा ना आना पड़े। तो आपको क्या ध्यान रखना है कि इस दर्शन में ये बताया गया है कि पारद ही मोक्ष का जरिया है। इसके अलावा आपको ये ध्यान रखना है कि कैसे अपने शरीर को स्थिर रखें या कंट्रोल में रखें, ये भी इसमें बताया गया। यानी दो बात बताई गई है कि पारद द्वारा शरीर का मोक्ष, दूसरा शरीर की स्थिरता, ये दो बात इसमें कही गई है। यानी पारद ही एकमात्र जरिया है शरीर को मोक्ष प्राप्ति दिलाने का, दूसरा शरीर की स्थिरता के बारे में इसमें बताया गया है, ठीक है। और ध्यान रखना है कि ये प्रथम दर्शन है जिसमें रसशास्त्र का सिद्धांत आया है, ठीक है। इसमें यह भी कहा गया है कि जितने भी ये शरीर है और क्या कहते हैं जितने भी पदार्थ हैं जिसको हमारा शरीर भोगता है, लाइक खाना, जो भी हम खाना खा रहे हैं, जितनी भी वस्तु हैं लाइक मोबाइल, टीवी, तो हमारी किताब तक जितनी भी चीज़ बताई गई है, ये क्या कर रहे हैं, हमारे शरीर को नाश कर रहे हैं। यानी जित ये हमारा जो शरीर है और उनको उस शरीर के द्वारा हम जितने भी उपकरणों का, जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये सब कैसे नाशवान है, कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं है, ये सब कैसे हैं, टेम्पररी हैं, ये हर क्षण में नष्ट होंगे, ऐसा बताया गया है। फिर लिख रहा है कि जितने भी हैं हमारा शरीर है और हमारे शरीर की हमें रक्षा करनी चाहिए। यानी क्या कहा गया, पहले तो उन्होंने कह दिया कि जो हमारा शरीर है जितनी भी चीज़ों को इस्तेमाल कर रहा है, ये कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं है, सब की सब नष्ट हो जाएंगी। तो हमें रक्षा किसकी करनी है, अपने शरीर की करनी है। किससे करनी है, कोई भी व्याधि ना हो जाए। और हमें ध्यान किस पर देना है, मोक्ष पर देना है। मोक्ष कैसे मिलेगा, पारस से मिलेगा। पारद क्या है, भगवान शिव का वीर है। और क्या है पारद, रस को बोला गया है। और क्या है, सर्वश्रेष्ठ बताया गया है पारद को, भगवान बता, पारद की पूजा होती है यार रसशास्त्र में। आगे बढ़े, लिख रहा है बेसिकली जो पारद है वो क्या करता है, शरीर को रोगों से मुक्त करता है, इस शरीर को क्या कहते हैं जरा से दूर लेके जाता है। ये रसायन की भी गुण है और पारद के गुण भी हैं, ठीक। चलिए इसके बाद अपन बात करेंगे, तो इसमें तो ज़्यादा कुछ नहीं है कि क्या कहते हैं रसशास्त्र का आपको पता ही है विकास क्यों हुआ, क्या कहते हैं जो रोग है, रोग हैं उनसे मुक्ति के लिए, जो असाध्य रोग है उनसे मुक्ति के लिए, या फिर आप कह सकते हैं शरीर को लंबे समय तक जवान बनाए रखने के लिए, आप कह सकते हैं जरा देरी से आए, इस कारण भी रसशास्त्र का विकास हुआ।
फिर देखिए एक चीज आई है शुक्र के बारे में, शुक्र है इसे वज्र भी बोलते हैं, या क्या कहते हैं बेसिकली जो क्या कहते हैं अपने शुक्र की रक्षा करता है या ब्रह्मचर्य का पालन करता है, तो शुक्र की वृद्धि होने पर जो शुक्र है वो ऊपर की तरफ चला जाता है। आपने षट चक्र पढ़े होंगे, तो शुक्र होता है जब लो, जो लोग ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं उनका शुक्र षट चक्र से होता हुआ सबसे ऊपर पहुंच जाता है। जब सबसे ऊपर पहुंच जाता है या ऊर्ध्वगामी हो जाता है तो जो मनुष्य होता है वो कैसा हो जाता है, अजय हो जाता है, अमर हो जाता है। तो उस क्रिया को अपन क्या बोलते हैं, वज्रौली। यानी शुक्र क्या है बेसिकली एक हम कह सकते हैं कि बिंदु है, और बिंदु के अलावा और क्या है, एक वज्र है, ठीक है। और वज्र क्यों बोला गया है, क्योंकि इसकी रक्षा करने से आपको बल की, आपके शरीर वज्र के समान हो जाएगा, आपकी बुद्धि, आपके चक्षुष, इन सब की प्राप्ति होती है। यानी आपके शरीर के लिए शुक्र को श्रेष्ठ बताया गया है, जिसकी रक्षा करने पर यह ऊर्ध्वगामी हो जाता है, और ऊर्ध्वगामी होने की जो क्रिया है इसको अपन वज्रौली कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे अपन बढ़ेंगे। ये मैंने आपको बता दिया वज्रौली वगैरह, ठीक, कैसे होती है जब आप शुक्र की रक्षा करेंगे। फिर लिख रहा है बेसिकली पिंड पाते तू यो मोक्षम साचा मोक्षो निरर्थका पिंडे तू पतिते देवी गर्दवो अपि विमुच्यते। ये रसायन में दिया गया है। बेसिकली इसमें यही कहा गया है कि जो हमारा शरीर है इसकी रक्षा करनी है, और जब ये शरीर टूट जाता है या नष्ट हो जाता है तो जो हमारी आत्मा होती है इसको तो मोक्ष मिल जाता है, और जो शरीर है वो नष्ट हो जाता है, ठीक है। बेसिकली ये भी कहा गया है कि जो शरीर है वो तो एक तरीके से पंचभौतिक संगठन है, यानी चाहे गधे का शरीर हो या कुत्ते का शरीर हो वो तो मिट्टी में ही मिल जाना है, असली चीज़ तो आत्मा है जिसको मोक्ष प्राप्त हो जाता है, ठीक। चलिए आगे भौतिक गुण बताए गए हैं। पारद को मैंने बता दिया शिव जी का वीर्य बताया गया है, और जो अवरक है उसको पार्वती जी का बीज बताया गया है। एक पॉइंट और नोट करेंगे, एक पॉइंट और नोट करेंगे, डेट is गंधक। गंधक के लिए लिख देंगे पार्वती जी का रज है वो, ठीक है। क्या है, रज, यानी मेंस्ट्रुअल फ्लूइड बताया गया है। पारद क्या है, शिव जी का वीर्य है। अवरक क्या है, ये क्या कहते हैं, पार्वती जी का वीर्य या बीज है। और जो गंधक है वो क्या है, पार्वती जी का रज या मेंस्ट्रुअल फ्लूइड है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो ये सब मैंने आपको बता दिया, ये सब बातें बता दी। बस आप वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा। हमने लगभग रसशास्त्र के बेसिक्स बातें कर रहे हैं और बेसिक्स रह गए हैं, पढ़ते रहेंगे। बस आप वीडियो को लाइक करिए, कैसी लग रही है कमेंट करके बताइएगा। बाकी पेड क्लासेस लेनी है ऊपर नंबर दे रखा है, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बाकी टेक केयर, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye, धन्यवाद।